पुप्फबगो की तीसरी गाता है फेणुपमम कायमिमम विदित्वा मरीच धम्मम अभिसंबुधानों छेत्वान मारस पपुपकानी अदस्चनम मच्चुराजस गच्छे थोड़े दिन पहले ये पढ़े थे कि कुम्भुमम कायमिमम विदित्वा शब्दों में थोड़ा से परिवर्तन हैं बात उसी प्रकार की है कायमिमम कायमिमम इस काया को फेनुपमम फेनुपमम पानी के फेन की तरह पानी में जाग हो जाता है कहीं समुद्र किनारे या कहीं पानी लगातार गिर रहा हो तब इस काया को पानी के फेन की तरह विदित्वा जान कर मरीच धंमम मरिक तृष्णा के समान अभी संभुधानों पूरी तरह समझ कर मारस काम मोह के पफुपकानी पुष्पित पूस्पा फूल जैसे देखने में सुरूमड़ा सुंदर होता है आकरश्रक होता है थोड़ी दिर के बाद मुर्जा जाता है उसकी सुगंधी भी समाप्त हो जाती है और उसकी सुंदरता भी समाप्त हो जाती है ऐसे ही मार, काम, विशैभो सुंदर लगते हैं आपात रमणी होते हैं उसे थागत पूत कहते हैं छेत्वान काटकर गच्छे निर्वान पत पर चलो जिससे मच्चु राजस अदस्चनम मृत्यु राज, मृत्यु के राजा यम्राज हाँ, अदस्चनम पुनह न देखना पड़े अनेको बार मृत्यु से मुलाकात होई, यम्राज से मुलाकात होई, तथागत बुद्ध कहते हैं अब फिर से उनसे मुलाकात न हो, उसे देखना न पड़े तो क्या करना होगा? शरीर को पानी के फेन के समान शारहीन जानना और जैसा है, जैसा है, और म्री मरीचिका के सुभाव का दिखावा मात्र समझ कर, प्राणी बारम बार इस शरीर को धारन करता है, वह इसे प्री तथा अपना सुरूप मानता है, या क्या है? ब्रह्म है शरीर तो अनात्म है, अनित्य है, पानी के फेन की तरह दिखावा मात्र छड मंगूर है, दूसरा उधान देते हैं, जेट में धूप की जो लहरिया होती है, ऐसा लगता है जिसे पानी है, कभी आप तेज धूप में कहीं गाड़ी से जा रहे हों, तो दूर शड़क में भी ऐसा लगता है जिसे पानी की कोई लहर हो, मृक को ऐसा भ्रम होता है, और गर्मी के मौसम में सुभाविक प्यासा होता है, तो समझता है कि वो सामने दिख रहा है पानी, दोड़ता है, दोड़ता है, और जो जिसे वो पानी का सागर मान रखा है, जील मान रखा है, वो और होता चला जाता है वो दोड़ते दोड़ते ही उसका प्राण चला जाता है ऐसे ही ये इंद्री भोगों के प्रती है, जो सार ही नहें ऐसा लगता है अफसुख मिला, अफसुख मिला अफसुख मिला तथागत बुद्ध कहते हैं मरिक तृष्णा है प्राणी जीवन बर भागते भागते मर जाता है पढ़ाई पुरी हो जाए, नौकरी मिल जाए, शादी हो जाए, बच्चे हो जाए, नौकरी हो जाए ऐसा लगता है यह हो जाए तो मिल जाएगे, गोई हो जाए तो हो जाएगा रिटायर हो जाओंगा तो सुख मिलेगा मरिक तृष्णा जो चीज जहां नहीं है वहां से मिलने की संभावना ही नहीं है उसकी खोज गलत जगह हम कर रहे हैं क्या होगा इसका प्रणाम में? इच्छा, वाशना, तृष्णा यही सब बढ़कर हमें और अधिक उसके प्रती हमारा अध्यास और मजबूत होगा बारंबार भौ में भटकना होगा तथा गद बुद्ध कहते हैं देहा भीमान से पैदा हुए काम मोह के पुस्पित जाल को काट दो छेत्वान, मारस, पफुफकाने, काड़ दो इसको मारस, मार, यह जो मनोविकार हैं, काम मोह हैं इसको पुस्पित, पफुफकाने, पुस्प के समान समझ करके पुस्पित जाल को काड़ दो यह रमनी नहीं है, कंटका किर्ण है यह पवित्र नहीं, मलीन है यह सुखद नहीं है, भैंकर दुखद है क्या कर रहा है? निर्वान पत पर चलना है, अनासकत होना है यह सब साधना क्यों करनी है? विशय भोगों को शारहिन मानना है शरीर जैसा है छड़ मंगुर वैसा इसको समझना है भोगों में नहीं उलजना है निर्वान पत पर चलना है साधना के पत पर कल्यान पत पर चलना है ऐसा करने से अधसनम मचुराजस हो जाओ मृत्युराज के दरसन न करने वाले हो जाओ इन विचानों की घहराई में उतर कर कोई भी साधक काम करेगा तो उसे ही मोक्छ का आभास होगा कोई भी पूर्ण समाध्य में उतर कर मोक्षक अन्भव कर सकता है मोक्षक जो अणन सबसे अलग थलग सबसे असंग ये समाध्य में जब कभी वो इस्थिती आए तो कोई भी अन्भव कर सकता है जब किसी से कोई attachment नहीं है किसी से कहीं संबंद नहीं है जब विचार ही नहीं तो संबंद नहीं यही तो जोड़ने वाला है इसलिए इसको विचार मात्र भी कहते है यादगिरी, संसार क्या है यादगिरी याद करते हैं, संसार उपस्तित होता है याद न करो, संसार अपनी जगा, हम अपनी जगा, साधना में वो जितनी यादे है, जितने उसके जोडने वाले विचार हैं, साफ को खतम कर देना है, जो साधना भ्यासी हो और पूर्ण अनासक्त हो उसे घरी समाधी लगती है, जिसमें संकल्पों का, वृत्यों का अंत होता है, उस दसा में निर्वान का मोक्ष का अनभव होता है, और ऐसी दसा में फिर से मरने की जरुरत नहीं है, चौथी गाता है, तुफ्भानी हेव पचिनन्तम व्यासत्त मनसम नरम सुप्तम गामम महो महो गो इव मच्चु आदाय गच्छती पुफ्पानी हेव पुष्प के समान, पुष्पों के ही समान, विशैभोगों को पचिनन्तम चुनना, चुनते हुए पुष्प के समान जिसे फूलों को चुनते हैं वैसे ही विशेभोगों को चुनने वाले व्यासत मनसम आसक्त मनवाले नरम मनुष्य को सुत्तम गामम सोई हुए ग्रामवासी को महोगो यू भैंकर बाढ़ के समान मच्चु मृत्चु आदाय पकड़ कर गच्छती ले जाती है रात्री हो और रात्री अन्धियारी हो और ग्रामवासी सोई हो इतने में भैंकर बाढ़ आ जाए अचानक पुरा गाउं डूप जाएगा ये बाढ़ अचानक गाउंवालों को डूबा करके मार डाले यही दसा उस मनुष्य की होती है जो विशय भोगों को संसार के रागरंग को पुस्प के समान सुखद मानकर उनके चुनने में लगा है कितनी द्रावक इस्तिती होगी सब सोय हो अचानक रात में बाढ़ आ जाए और जब तक हम समझ पाएं तब तक बहा ले जाए यह उधारण देकर यह भयावा द्रिश्य उपस्तित करके तदागत बुद्ध कहते हैं ऐसे ही भयावा है यह यहीं देख सको तो कैसे है विशे भोगों को चुनने वाली की यही दसा होती है जो राग रंग में उल्जा हुआ है सांसारी माया मोह को परमशत्य समझ कर उसमें आकंठ डुवा है इसी अचेती में मृत्यु एक दिन अचानक आध हमकती है और उसे उठा ले जाती है एक भोगपत है और दूसरा है मोगचपत है दोनों के रास्ते बिल्कुल जुदा जुदा है जिसे चत्तीस विपरीद दिशाय हैं लेकिन भोगों में आकर्षन है क्यों वो तुनन्त मिलता है उसका लाब अब साधना करो साधना करो बाद में शानती मिलेगी अरे छोड़ो बात की बात अभी तो आनन्दा रहा है अभी तो देखने में अच्छा लग रहा है शिरियल देखो खाने में अच्छा लग रहा है चुने में अच्छा लग रहा है कहां मोगचा के भर मा रहा है मोगचा मोगचा कहा करके बड़ा आकर्षक लगता है विश्वास नहीं जग अच्छा साधना कि वो हगती भी नहीं होती तो भी विश्वास नहीं चकता है आत्मी विश्वास करे शमर्भी धोके काम करे तो उसको खुद को पता चलने लगेगा शरीर तथा भोगों में शुखा भाष तृष्वास की दवड और पिड़ा है इसकी विपरीत मोक्ष के पत में चलने वाली की दृष्टी में शरीर जड़ मुर्दा है शाज और गंदगी भरा दुख का पिटा रहा है शरीर तो शरीर की छड़ मंगुर्था तो तब महसूस होने लगता है जब इसमें कोई रोग हो दुख हो पिड़ा हो तब लगता है ओफ एक कितना तकलीफ देने वाला है पाकित इसमें सुन्दर्ता और आकर्शन जब पहले अपने शरीर पर अभिमान होता है सुन्दर्ता का भास होता है तब दूसरे शरीर के प्रती आकर्शन जगता है अपने ही शरीर के प्रती एक घणा भाव घणा का मतलब कोई गलत अर्थ नहीं लेना है इसका मतलब यह है कि जैसा है गुर्देव जी कहा करते थे यदि इसको और बारी किसी विचारो और बारी किस विचारो क्या है उपर से चामला पेटा है अंदर में मांस है और पीछ अंदर चले जाओ हड़ी है रखता है ऐसा करते करते चले जाओ बचा क्या जड़कणों का प्रभाही तो है यह जड़कणों से जुड़ा हुआ है और अंतमे भिखरना है काया बिगूर्चन अनबनी भाती यह धोखा रूप है जोड़ों का जोड़ों से बना हुआ है इसलिए इसकी चड़वंगूर्था तो प्रतक्चा है रात तथा तृष्णा का अंत ही सुक्का सागर है कहीं भी भोगों में उलाजना यह दुख का साधन है शरीर क्या है शरीर भोग के लिए नहीं योग के लिए है अब भोग का मतलब प्रारब्द भोग तो ठीक है भोजन करना पड़ेगा कपड़ा पहनने पढ़ना पड़ेगा लोगों से मिलना जुलना आंक से देखना कां से सुनना हाथ से छुना वैसे यदि देखा जाएती अभी तो भोग है लेकिन यह प्रारब्द भोग है बात यहाँ पर है कि जो आकरशित हो करके जिसको तथागत मुद्द ने पहले कह दिया है सुहान उपस्सिम वीरंतम शुब देखते हुए वहां से सुख का भाव हो ऐसा लगे जब उनसे जुड़ने पर मुझे बहुत सुख मुलने वाला है यह जहाँ भाव बनेगा वही से दुखाएगा इसलिए यह भोग का साधन नहीं है योग का साधन है इसका मतलब शरीर का देखरे करना है स्वास्ता का ध्यान रखना है उप्युक्त भोजन उप्युक्त इक्सर्षाई जो भी है यह सब कराना है यह सब एक जीवनमुक्त साधक को भी आप देखे होंगे तो क्या होगा भी भोजन करते हैं भी शरीर की रक्षा के लिए करते हैं रोग लेने पर दवाई करते हैं तो क्या लगेगा? क्या अंतर है? अंतर तो बाहर से पता नहीं चलेगा, लेकिन अंतर भीतर है. वो पंच ग्रंति की कि तनी महत्तोपूर्ण है? फेर परा नहीं अंग में नहीं इंदरीन के माई, फेर परा कच बूझ में सो निर्वारे नाहीं. एक सिद्ध साधग से दूसरे जो नवगान्तु साधग ने पूछा, अच्छा आप आप तो सिद्ध हो गए हैं, तो आप क्या करते हैं? अप क्या करते हैं? उन्होंने कहा, कुवां से पानी निकालता हूँ और लकड़ी काड़ता हूँ. अच्छा तो आप जब सिद्ध वस्था में नहीं पहुचे थे उस समय आप क्या करते थे उन्होंने क्या कहा कुवाँ से पानी निकालता था लकड़ी कारता था अच्छा तो आपके सिद्ध होने के पहले और बाद में कोई अंतर नहीं है पहले भी वही करते थे, बाद में भी वही करते थे उन्हें का हाँ, वही करता था लेकिन तब और अब में अंतर है पहले भी पानी निकालता था पहले भी लकड़ी काड़ता लेकिन अब वो पानी निकालना और लकड़ी काटने में बहुत अंतर है क्यों भीतर बदल गया है भीतर बदल गया है और भीतर के बदलने से वो बाहरी क्रिया देखने में वही लगेगी लेकिन बिल्कुल अलगा वो बिल्कुल अलगा है बिल्कुल अलगा है इसलिए ये योग का साधन है और जो भी इसको योग का साधन मानेगा वा शान्ती पुरुवक रहकर जीवर में तीत करता रंतता परिनिर्वान को प्राप्त होता है ये लक्ष हमेशा ध्यान में रखें लक्ष न ओजल होने पावे कदम बढ़ाता चल मंजिल तेरी पक चुमेंगी आज नहीं तो कल ये ओजल नहों पाई क्यों? जिस निसाने को आप नहीं देख रहे हैं उसे आप नहीं बेद सकते उस दिखना चाहिए दिखने का मतला वोस समझ भी आऔर चाहिए कि उस इस्थित में जाने के बाहत में क्या होगा कितनी निश्चिंतता, कितनी निर्दंदता, कितनी गहरी शांती है, ये जब बार-बार ख्याल करेंगे, तब वो खीचेगा, भूल गए, तो भूलेंगे तो इस थुल चीज दिखाई देने लगेगी, राग, देश, लड़ाई, जगड़ा, ऐसा लगेगा, ऐसा कर लेने पर ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मेरा अपमान हो रहा है, मेरी निंदा हो रही है, अपमान और निंदा, लड़ाई और जगड़ा, अभी दो दिन पहले ही पढ़ रहा था, बहुत अच्छी बाद, मैं तुम्हारे जनम के पहले तुम्हें नहीं जानता था, मैं अपनी मृ मृत्यू के बीच लड़ाई क्यों तो जनम और मृत्यू के बीच लड़ाई क्यों करें जब जनम नहीं था तुम्हारा तो तुम्हें नहीं जानता था और जब मैं मर जाओंगा तो तुम्हारी याद नहीं करूंगा तो जनम और मृत्यु के बीच में लड़ाई क्यों करें कितना छोटा सा समय मिलता है बहुत सारा समय तो बच्पने निकल गया कुछ समय जरजरतम निकल जाने वाली है कितना बच्चा फिर रात में सो जागो शरीर के धंदा पानी करो और समाजी कुछ कारी करो यदि आप नाप के देखें न थोड़ा सा तो ऐसा लगेगा पूरे जीवन को निकालेंगे तो पांस से दस सल नहीं मिले वाले पांस बहुत है पूरा टोटल करेंगे तो यह भरतरी जीने विवरन दिया है आप पढ़ेंगे उसमें पहुत थोड़ा समय बसता है और उसी थोड़े समय में जिसमें कल्यान की साधना की जा सकती है कितनी उलज़न भरा जीवन जीने लग जाते हैं ऐसा लगते हैं जिसे कांटे में ही चल रहे हो कांटे को निकालना है उलज़ने वाला ही संसार कांटों की बाड़ी उलज़ मर जानना है महत तो पूड़ है अपने को बचाना यह उलज़ना ही है सब तरफ उलज़ने वाले हैं इससे बचना तथागत बुद्ध कहते हैं सावधान नहीं हो गए न तो जानते हैं क्या होगा बृत्तु आएगी यहमराज आएगा और पकड़ के ले जाएगा वैसे ही जैसे गुर्देव जी कहा करते थे चुहा को बिल्ली पकड़ती है और जब बिल्ली पकड़ती है तो चुहा क्या करता है चे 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 चाहे जितना छट पटा है वो अब छुटने वाला नई है यही दसा हमारी होने वाली है इसलिए इसको विशय भोगों को चुनने को में न लगे बलकि इसको योग शाधना में सक्ति को लगाएं